खेती और किसानी शायद करना आसान नहीं है और ये बात यथार्थ सच्चाई भी है। पहले कुशीनगर जिला चीनी का कटोरा कहा जाता था, लेकिन किसानों को व्यापक नुकसान के बाद किसानों ने रुख बदला और केले की खेती पे आ गए। लेकिन केले की खेती में उम्मीद न देखी तो फिर आज इस लहलाती फसल को देखिए तो अब किसान पपीते की खेती करने के लिए
ज़िले में आपने अलग अलग प्रतिभाओं से मिले होंगे आप, हमने मिलवाया होगा। ये प्लेटफॉर्म ऐसा है कि हमारा, हम प्रतिबद्ध होते हैं कि आपको मिलवाएँ, लेकिन ज़िले में अगर प्रगतिशील किसान हैं तो उनसे भी हमारी दायित्व है कि उनसे भी आपको मिलवाएँ, उनके बारे में बताएँ। अमेरिकन खरवार नाम है इनका और 2017 में ये ये सम्मानित भी हुए थे मुख्यमंत्री के द्वारा और प्रगतिशील किसान यानी कुशीनगर ज़िले से एक ऐसे व्यक्ति को चुना गया था जो प्रथम व्यक्ति रहे यहाँ के और प्रगतिशील किसान के रूप में चुना गया इनको। और फिलहाल जो कुशीनगर चीनी का कटोरा कहा जाता था, बाद में गन्ने की खेती कम हुई धीरे धीरे, उसके बाद केले पे लोग आए और केले के बाद अब धीरे धीरे लोग अपनी आधुनिकता के ओर बढ़ते गए और अब देखिए कि ये पपीता जो आपके सामने दिख रहा है इसकी भी खेती आ गई। तो अब मिलाते हैं अमेरिकन खरवार जी से। पहले स्वागत है आपका और शुभकामनाएं आपको कि आपको प्रगतिशील किसान के तहत चुना भी गया था आपको। तो ये किसानी करना कितना आसान होता है पहले तो ये बता, क्योंकि लगता है जैसे कि जैसे हम भी पहन के आए हैं कोट वोट तो हमको लगता होगा नहीं आसानी है, लेकिन कितना आसान होता है?
किस किसानी करना मुश्किल तो है लेकिन मुश्किल के साथ साथ आय इसमें ज़्यादा है।
हम्म, हम्म। जैसे कैसे प्रयास किया जाए, जैसे आप अभी जैसे हम खड़े हैं इस खेतों में, चारों तरफ दिखाया जा रहा है कि देखिए पूरा चारों तरफ जब भी हम नज़र उठा रहे हैं चारों तरफ पपीता ही पपीता नज़र आ रहा है। तो पपीता के बारे में हमको लगता है कि बहुत कम ही लोग जानते हैं।
तो पपीता
ऐसे ऐसे घरों के आगे पीछे हो गया तो हो गया पपीता, इतना बड़ा व्यापक तौर पर अगर ये तस्वीर दिख रही है तो ये कैसे संभव है, कैसे आपने शुरुआत किया इसकी?
देखिए पपीता हम लोग तो शुरू में केले की खेती किए लेकिन केले की खेती धीरे धीरे डीजल खाद महँगा होने की वजह से हम अगली वर्ष मार्च में 20 मार्च को मैं पपीता की खेती पौधा लगाया जिससे तीन महीने में फल आना शुरू हो गया।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
पंद्रह जून से फल आया और अच्छा फल आया लेकिन थोड़ा सा बीच में इस साल बारिश होने की वजह से फल फूल डैमेज हुआ क्योंकि लगातार तीन महीने बारिश हुआ ये फूल आता था तभी बारिश आ जाता था तो हल्का पैदावार कम हुआ है लेकिन अन्य फसल से बहुत अच्छा हुआ है।
हम्म हम्म। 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 जैसे कैसे अगर पैदावार ये तो फल दिख रहा है कि नहीं?
देखिए ये एक पौधा है इसका कीमत जैसे पौधे का बीस रुपये का पौधा था ठीक?
हम्म। अच्छा। हम्म।
इसमें बहुत ही खाद की आवश्यकता नहीं है पानी की भी आवश्यकता नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए कि एक पौधे से अगर बीस किलो ही लिया जाए और बीस रुपया का ही रेट मिले तो हमको चार सौ रुपया आय हो गया।
हम्म। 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 जी।
लागत इसमें कम है लेकिन आय ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। जैसे अलग अलग तरीके से लोग खेती करते हैं तो आप किस तरीके से खेती करते हैं?
जी जी। देखिए हमें जैसे बेड सिस्टम किए थे इसमें देखिए पपीता बोया गया है इसमें ढाई एक ढाई दो एकड़ पपीता है, इसमें देखिए अभी इसमें जुताई हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जुताई करके इसमें ढाई एकड़ धनिया बोया जा रहा है, सौ फ़सल इसमें होगा।
अच्छा, इसी में। अच्छा।
तो मान लीजिए ये भी हो गया और मान लीजिए धनिया दो महीने में भी हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जैसे आप अभी बताया कि बेड की तरह आपने बना, तो क्या है, किस तरीके से थोड़ा अच्छा।
हाँ तो ये जैसे बेड ये बना था, अब देखिए जूता गया तो बेड मानो ख़त्म हो गया है।
हम्म। हम्म।
अब इसमें जैसे बेड बराबर हो गया, अब ये देखिए अब इसी में जोत कर वो धनिया लग जाएगा।
हम्म। हम्म। तो जैसे आपको प्रगतिशील किसान चुना गया ज़िले के लिए, और उस समय आप शायद केले की खेती करते थे, तो केले की खेती क्यों छोड़ दिया आपने?
किससे? जी हाँ हाँ। केले खेती में। जी जी। देखिए केले दो साल से तो है कि मौसम का मार हो गया, पानी ज़्यादा खेत में लग जा रहा है तो केला वो कट जा रहा है।
हम्म। हम्म।
इस समय केले में लागत ज़्यादा है, पपीते से लागत ज़्यादा है, खाद डीजल की महँगाई हो गई, इससे हम लोग केले से हट करके और पपीता के तरफ़ आदमी कदम रखा है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म। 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 जैसे मान लीजिए अगर आम आदमी कोई इसको अगर करना चाहे, जैसे ये तस्वीर एक बार थोड़ा सा दिखाइए विजुअल, जब चारों तरफ नज़र उठाएंगे ये तो आपको दिखेगा कि चारों तरफ फल ही फल है, चारों तरफ। तो ये एक बात बताइए हमको कि अगर जैसे किसी को अगर शुरुआत करना है इस पे और खेती करना कोई चाहता है तो किस तरीके से उसको बताया जाए कि नहीं आप ये खेती करेंगे तो आप आगे आएंगे? क्योंकि किसानों को लेकर तमाम सरकारों द्वारा नियम कानून भी बनाए गए, उस पर नियम वापसी भी हुआ।
जी हम लोग हाँ हाँ हाँ। तरह तरह के जैसे अधिकारी भी राय देते हैं, हम लोग भी जो भी किसान इच्छुक हैं हम लोग बताते हैं भाई देखिए पपीता बोइए, कम समय का समझिए कि अरे हम लोग मार्च में लगाए हैं, ठीक, इस समय देखिए फसल लमसम आधा से ज़्यादा ख़त्म हो गया, छः महीने का फसल है, लेकिन एक बार पुनः हम लोग लेंगे, ठीक, पुनः हमें देखिए हम लोग फिर से धनिया आ गया, इसमें हमारा आय और बढ़ जाएगा।
हाँ। हम्म, हम्म। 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 अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
हम लोग जो भी किसान हैं अगल बगल के प्रोत्साहित कर रहे हैं, जो भी पूछते हैं हम लोग को समय समय बताते हैं ये पपीता का फसल लीजिए।
हम्म। जैसे फल, जैसे ये जो फल लगता है, मन जैसे मैंने सुना है कि ये नीचे से ही होता है।
हाँ यहाँ हाँ यहाँ से यहाँ से फलता है।
हाँ।
अब देखिए यहाँ से फलता है और यहाँ तक है, अभी भी देखिए फल है इसमें, ठीक है।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो अगर मान लीजिए एक पपीते के पौधे से बीस किलो ही हम मानते हैं एवरेज, जबकि फल जाए तो लमसम तीस किलो चालीस किलो, हाँ, लेकिन मैं बीस किलो का ही मानता हूँ, बीस किलो बीस रुपये के ही रेट से बेचा जाए तभी एक पौधे से चार सौ रुपया हमको आय होगा।
हम्म, निकाल पाते हैं। हम्म। अच्छा, एवरेज एवरेज है। हम्म। हम्म। अच्छा, इसके रख रखाव के लिए क्या कुछ करना पड़ता है क्या?
रख रखाव के लिए है कि बहुत है कि इसमें रख रखाव अच्छा है, जैसे नीलगाय नहीं खाएंगे, बनसुआ नहीं खाएगा, पशु इससे नुकसान, हाँ दूर इसमें नुकसान नहीं है।
हम्म। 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 दूर रख। हम्म। वैसे जैसे ज़्यादा अगर बरसात हो जाए तो उसके लिए?
हाँ ज़्यादा बरसात हो जाए तो पानी का मनो निकास, खेत में से पानी जैसे निकास दो दिन में कर दिया जाए, दो दिन से अगर अधिक पानी इस पपीते में लगेगा तो वो कट जाएगा, हाँ ख़राब हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म, मतलब ये ख़राब हो जाता है। और जैसे मार्केट में अगर इसकी बात करें तो मार्केट का प्राइस रेट भी अच्छा है इसका।
हाँ मार्केट में जैसे देखिए अभी तक मानो तीस रुपया किलो से शुरू किए हैं, इस समय जैसे पच्चीस रुपया किलो ले जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसमें देखिए समझ लीजिए जितना किसान पाता है उससे ज़्यादा जो बेचने वाला अड़तिया पाते हैं, हम लोग तो कम पाते हैं।
हम्म।
मान लीजिए हम लोग पच्चीस रुपये दे रहे हैं, अब आपको मार्केट में चालीस रुपये मिलेगा।
हम्म। हम्म। जैसे ज़िले में अगर इस खेती को बढ़ावा देना हो तो आपके जैसे आप एक व्यापक तौर पे खेती कर रहे हैं तो क्या कुछ और आपके नज़रिए में होना चाहिए ज़िले में अगर बढ़ाने की कोशिश की जाए तो?
हाँ ज़िले में देखिए जो भी किसान इच्छुक है बढ़े, इसमें आय अच्छा है, लागत कम है, आय अच्छा है।
हम्म। सरकारों से कोई उम्मीद? जैसे सरकार इस पे अगर फोकस करे जिस तरह गन्ना पे लोगों ने जैसे चीनी मिलें खुल गई थी गन्ना के लिए।
सरकार से जैसे देखिए देखिए सरकार, देखिए सब मिला के सरकार जो भी करती है, अगर मान लीजिए हमें कोई बीज अगर फरवरी में लेना हो तो सरकार हमको जून में देगी, तो उससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं शुरू में केले से ही सरकारी ही सुविधा से केले से मैं शुरू किया हूँ।
हम्म।
आज मैं स्वयं अपने पैसे से हर एक पौधा किन के बोता हूँ, क्योंकि सरकारी समय से नहीं मिलता है।
हम्म।
और
हम्म। कितने एरिया में फैला होगा ये? कितने?
ये लमसम ढाई एकड़ है।
ढाई एकड़ में।
हम्म।
और जैसे ढाई एकड़ की अगर माना जाए कि कितने आपने इन्वेस्ट किया है इसमें कितना तक?
इसमें ढाई एकड़ में देखिए में चार हज़ार पौधा लगा था।
अच्छा चार हज़ार पौधे।
हाँ, अस्सी हज़ार का पौधा लगा था इसमें।
हम्म, लगभग कितने डिस्टेंस पे लगाना होता है इसको? तो जैसे काफ़ी दूर दूर तक।
इसमें जैसे छः बाई छः सही रहेगा, छः बाई छः पर है।
हम्म। हम्म छः बाई छः मतलब क्या ये मानक है या फिर ऐसे लगाने से क्या बेहतर होता है?
हम्म, छः हाँ। नहीं वर्ग है, जैसे है कि जैसे मान लीजिए हमारा छोटा ट्रैक्टर एक मीटर का, किसी तरह से ढुकेंगे और जोत लेंगे।
हाँ।
अब देखिए कहीं इसमें लेबर का नहीं है, न इसमें हाथ से कुदार का कोई आवश्यकता नहीं है।
अच्छा। हम्म।
मेरा छोटे ट्रैक्टर अपना वो मैं काम कर ले रहा हूँ।
हम्म। हम्म हम्म, आपने स्वरोजगार कर लिया है।
हाँ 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 हाँ।
<laughs> आत्मनिर्भर भारत की ओर अग्रसर है आप तो।
जी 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 जी।
तो आप समाज सेवा भी करते हैं आप और किसानी भी करते हैं तो दोनों को कैसे मैनेज कर पाते हैं?
हाँ हाँ हम लोग समाज सेवा, जी जी समाज सेवा। अब देखिए अपने पास अगर आय ना हो, पैसा ना हो तो समाज सेवा कैसे हो होगा?
हम्म।
तो एक हम लोग का जैसे कृषि जो भी है, कृषि मनो एक समाज सेवा में वो कोई भी भूखा दुखा, चाहे कोई गरीब लड़की की शादी हो, ठीक, उसमें हम लोग सहयोग करते हैं।
हम्म। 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 हम्म, जैसे वैज्ञानिक तरीके से भी जैसे उपज होते हैं तो उसके लिए क्या कुछ क्या किस तरीके से वो उसको देखा जाता है?
हाँ जी जी। देखिए वैज्ञानिक तरीके वही बताऊँ, वैज्ञानिक तरीके से वही जो भी आज जो भी लोग कह रहे हैं वैज्ञानिक कि जैसे सौ फसलें, ठीक, तो जैसे मैं सौ फसलें कर रहा हूँ, देखिए मेरा पपीता अब लास्ट चल रहा है, ठीक, एक फल फूल आ रहा है इसमें, देखिए हाँ अब हाँ अब फल फूल आ रहा है, ठीक।
हम्म। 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 अच्छा ये वाला दिखाइए। हम्म। हम्म।
अब देखिए इसी में मैं धनिया ढाई एकड़ में बो दे रहा हूँ, तो इसमें मेरा प्रॉफिट हो जाएगा, लाभ होगा धनिया।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
इसमें मटर भी एक लाइन लग, लगेगा अभी इसमें, इसमें अभी देखिए दूरी है, उसमें एक लाइन मटर लगेगा।
हम्म अच्छा मतलब इसमें आप कई तरीके की खेती कर सकते हैं एक साथ आप मतलब धनिया भी बोलिए मटर भी बोलिए।
हम्म। हाँ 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 मटर भी इसमें बोएँगे, धनिया के साथ मटर भी लगा लेंगे।
हम्म, चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको कि आप इस तरह की खेती कर रहे हैं और ज़िले में अगर इस तरह की हो रही है और आप एक प्रगतिशील किसान के रूप में उभर रहे हैं तो हमारी भी शुभकामनाएँ हैं और ज़िले की पूरी पूरी शुभकामनाएँ आपके साथ।
आपको भी बहुत बहुत बधाई कि आप चल के हमारे खेत में आए, आपको हार्दिक बधाई।
बिल्कुल।
जश्न की होगी अपनी नई पहचान, हर त्योहार का होगा एक नया एहसास। ऐशप्रा जेम्स एंड जूल्स के साथ।